और आज इस मुद्दे पर चर्चा करने के लिए हमारे साथ हैं कॉंग्रेस से कैलाश जी घडवी आपका स्वागत है आज हमारे स्वागत है कैलाश जी साथ ही हैं बीजेपी से भावना बेंदवे आपका भी स्वागत है हमारे शो में और हमारे साथ हैं सोशल महिला एक्टिविस्ट रुजान खंबाता जी आपका भी स्वागत है आज इसके आज सबसे पहले चर्चा की शुरुआत करते हैं मैं सबसे पहले सवाल करूंगी विपक्ष से जो मैंने शुरुआती तौर पर शुरुआत में प्रोग्राम के कहा कि अगर हम बुले ट्रेन ही शुरू कर दें अगर हम एरपोर्ट की तरह सब कुछ AC कर दें तो क्या वही व्याख्य जिकास की वियाख्या का एक भाग यह भी है कि ऐसी विवस्ता हो उसमें गलत नहीं है, होना चाहिए, मगर मुझे क्लट डर लगता है, डर इसलें लगता है कि जो सरकार, ये जो सरकार है, क्योंकि ये गुजरात मॉडल पे किंद्र दिल्ली के सरकार बनी हुई है, और जिस दर गुजरात को पिछले आठ साल से अंधरे में रखने में आया है, गुजरात के बाद जन राजियों में अप्रो ट्रेन अप्रूबवा, वहां में डॉलने लगी है, और अभी भी यहां पर चुंगम चिवाने के लिए दे दिने में आया है, उसी तरीके से यह बुले ट्रेन ज करवे करके और प्रफल रिपोर्ट वी समिट कर दिया है, आज हमारी सरकार कंटीनी होती, तो हम पक्का उसको इंप्लिमेंट करते, और हम उस पर आके काम बढ़ाते, आज उनकी सरकार है, तो वो करें, एक हमारी रिक्वेस्ट है, कि वो करें, जहां तक विकास की बात है, कि क्या कुछ train या कुछ station modernize करके आप पूरे देश को लाब दे दोगे तो यह नहीं हो सकता, इसके लिए पैरलल economy, पैरलल development की बात करनी पड़ेगी, मगर जो कुछ के शुरुवात है, हम उसमें पीछे नहीं हैं, उसको स्विकार रहे हैं, मगर एक खास ध्यान रहने की बात है, कि जो भाले बढ़ाने की बात करते हो, जो आम आदमी को हरान करने की बात करते हो, एक तरफ बुलेट के AC के लिए 5 लोग की बात करते हो, इधर 95 लोग ऐसे बैठे हुएं, जिनको भाले बढ़ने के पैसे नहीं है, और उनको रोजी रोटी के लिए देश में घुमना उसका जो फैर है, उसका जो किराया है, लोग अफॉर्ड नहीं कर सकते हैं, शायद जनरल कोच भर-भर के जाते हैं, लेकिन AC कोच तो दूर की बात रही, एक स्लीपर कोच भी खाली जाता है कई बार, तो आप क्या-कै बुलेट ट्रेन अगर देश में स्टार्ट कर देंगे लेकिन उसके लिए पैसा तो देना पड़ेगा? हमने सर्वेक्षन किया है और हमारी सरकार होती तो ये करते, अब इन लोगों की सरकार है वो करेंगे, तो मैं कैलास जी को और देश की जनता को कहना चाहती हूँ कि जरूर ये भारतिये जनता पार्टी की सरकार ने जो ये योजनाय रखी है देश के सामें, तो गुजरात मे बेटर में बैठके गांधीन घर गया वहां बैठके मैंने सुना क्या ये ऐसे होने माला है या इनका जो कोशें ने करका उसको बहुत अच्छा जावर दू आपको, चार दिन पहले एहमदाबाद में रोड पे लोग निकल गये थे और पूरा रस्ता जाम कर दिया, क्यू मा मोडल फिर करोगे आप वहां, आप देख लो जना करो सा गया, तो समझ के करना, जहां ज़रो तो वहीं करना, नज़रो तो वहां मत करना और आम आदमी का ध्यान रखना मैं आप क्या कहेंगे, मैं आपको फिर बॉलने का मौका दूँगी, रोजान जी, आप क्या कहेंगे, क्योंकि एक आम आदमी की जेप पर तो बिलकुल वजन बढ़ने ही वाला है कमिंग बैक तो सी जो अगर अगर अभी एक अपरिजन रहे तो मैं बता दू कि बिया टीएस का फंडामेंटल ये था कि इंडस्ट्रियल इस यह जो लोग गाडी में गुमते हैं वो बियाटीस में चालू कर देंगे जैसे फारन में होता है और ताकि अपना जो एन्वार्म कि अपनी बुलेट रहे तो शायद 3,000 की टिकेट होगी और प्लेन का भी भाड़ा है पास हजार का तो लोग यह ही कह रहा है कि भाई हम लोग यह इतने छोटे अगर अगर एस अन इंडस्ट्रिलिस नेगा जाएगा तो इंडस्रिलिस नहीं बुलेट में ट्रेवल करेंगे कि बलते हैं Frank, कोई पैसा भी बस नहीं रहा है कोई ठाइम भी पच नहीं रहा था समकि बुलेट में ट्रेवल करेंगे अब जो बुलेट में ट्रेवल करने वाल वो मारए नाया क्वाइन वाड़ होगी बुलेट में हो यह भाड़ा अफेट नहीं कर पाएगा सो जो इसमें जो अपने को जो दिमाग यूज करके जो वो करके ऐसी planning करनी है कि हम लोग हमारी bullet train का infrastructure इस तरह बनाए है ताकि लोगों का time बच सके और साथ में पैसा भी बच सके तभी ये successful जाएगा वनना आप बोलोगे कि अब मैंने bullet train दी तो मैं भाड़ा जादा दूँगा तो ये successful कभी नहीं होने वाला है और दूसरी बाद कि ये कर सकते है क्योंकि हमारे जो अभी existing rail tracks है कुछ नए rail tracks है कुछ पुराने rail tracks है तो जो हमारे अभी existing rail tracks है और हमें bullet train है नहीं आसी भी निक चाहिए कि हमको 400 km की स्पीड है हमें करीब 500-500 की स्पीड में bullet train दोडा नहीं से लेंगे तो हम ये क्या कर सकते है कि हम हमारी जो existing अभी railway lines है उसी को reuse करके उसी को थोड़ा से upgrade करके हम हमारे जो grade से bullet के ticket के रेच से इसको control मेंगे तो ने नाम आम आमी को कब फायदा होगा कि जब उसको AC की सहुलेत मिलेगी लेकिन वो भाड़ा देगा लोकल का तो है कि तो उसको मैं विकास पाऊंगी वना यह वना तो विकास रही सब बढ़ जी अमदावाद और मुंबे के बीच में तिसरा track का 90% काम पूरा होने आया है अगें जैसे में छोड़ी से बात बता हूँ अब एक social media पे जोग चल रहा है उसमें नेंदर मोदी जी राजना सिं करना है यह जंडा दिखा कर चालू करा आँ दूसरी बात यह वह अच्छी बात कहीं उनका जवाब देने ने जो ने अच्छे हैं देश की जनता के लिए लाबदायक है और करने जैसे हैं और आगे जो का में करते रहें और आप बी कर रहें और और पॉजिटिश एल्प दे आपको जी भाउना में क्या कहेंगे आप आपने इतना अच्छा काम किया होता तो आज रेल बजेट आप रख रहे होते हमें आने की जरूरत नहीं थी पर जन्ता ने हमको बिठाया है आप समझ सकते हैं कि आपने कितना काम किया है सही है मैं आपकी बात स्विकारता हूँ आपको ये बात भी स्विकारनी चाहिए कि इस देश का हर 10 वोटर में से 7 वोटर आपके विरुद में वोट दिया है आप हवा में मत घूमिये जमीन पर चलिये और जमीनी विकास पर जोडिये और ये एलेक्षन पूरा-पूरा आइड आपके जम्पल आपको दूँ कि यूपी में मंगाए कि महर अपकी बार मोधी सरकार तो इसले सर अमने तो वोट दिया है अब देखते है इसले तो मैं तो कब से वोट देखते कि जो मिस्टर मोधी जिसको इंपलीमेंटर का जयता एक्जिकिशनर का जयता आउट आउट इननोंने का पहली सरकार ने एसा कुछ पर को मिंडिया था बेढ़ने चीज़ ए उसको इंपल्स वाप्डरिया हम देन नहीं किया इंहोंने किया उसमें बात नहीं जाता है मैं इनसे एकी बात रिकेस्ट करता हूं कि इन होने इंपलेमेंट किया उसका खारण ये बताया कि को फंड की जरुत है और इस देश का रिल्वे नुकसान का इसा लोजीक था इसी टाइप से इनको बहुत बला नुकसान हो रहा है तो क्या वहाँ यह उसको श्क्रण करने के भाड़ा पढ़ाएंगे नहीं बढ़ाएंगे क्योंकि इनको जुँ ह là वहाँ प्लानिय मेनेजमेंट करना है और यहां प्रजान लोट डालना है आप वह काम करोने दौन ये रेल बजेट आज आया है, लोगों ने देखा है और जो कीमतें बढ़ाई थी, वो आपकी बदलत बढ़ाई क्योंकि आपने हमने वारिस में जो कुछ दिया है, वो ऐसा दिया है कि उसको ठीक करने में हमें समय लगेगा, आपने जितना समय लिया है हम उतने महीने भी नहीं लेंगे, आप देखना कि कैसे काम चलता है विकास का, कैसे काम होता है, जनता ने हम पर विश्वास रखा है, और विश्वास को हम बरकरार रखेंगे, इसमें दो वरा आई नहीं है। वन बिलियन टन गुड्स काम ट्रेवल केरी कर रहे हैं, वो आप इतियास आगे ले जाएंगे। तो इस भाव इतियास के ले हमें धन्यवाद दो, आपने डेसिज्म क्यों कर रहे हैं, आपको तो अभार एक्ट करना चाहिए, कि हमने आपको इतना शाइंफ्रसेक्टर दिया ह परिवहन का भी परसंटेज गटा हुआ है, उनको बढ़ाना है, हम बढ़ा कर बताएंगे आपको जी भावनाबेन, इस चीज के लिए, बुलेट रेन के लिए, लाको करोर रुपे का खर्श होगा, इतना सारा बजट, इतना बड़ा बजट जो बताया जा रहा है, लेकिन ये बजट आएगा कहां से? बताया नहीं उन्होंने कोई, बजट में बिल्कुल सही प्रस्ता आपने पुछा है, कि ये जो बजट है, बजट कहां से आएगा, तो हमारी गवर्मेंट ने, यहाँ पर हमारे आज सदानन्द गवडा जी ने रखा था, कि FDI के लिए हम केमिनेट में कहेंगे, और केमिनेट अगर मंजूरी दे देंगी, तो FDI का भ पाइवेट पार्टनर्शिप से भी हम ये काम कर सकते है, लोगों को और सब को विश्वा साइज भारती जनता पार्टी की सरकार पर सब लोग देंगे, हम बनाएंगे सुविधा, और कोई बहुत जनता पर नहीं डालेंगे, और ये सुविधा जनता को मैसूस होगा, कि ऐस हो सकता है, तब जरूर वो बानेंगे कि नहीं, ये काम अच्छा हुआ है, रेल बजेट ऐसा ही होना चाहिए, हमने देखो, राजनितिक तरीके से हमने रेल बजेट रखा नहीं है, कि चलो इधर हमारा स्टेट है, यहां हमें ज्यादा वॉट मिले है, तो उधर अच्छा प हो के सभी स्टेट्स में अभी तक जो सुविधा नहीं है, उन लोगों का भी अधिकार है, हमने ऐसा नहीं सोचा। अगर वही लोग हैं, तो आपकी करनी और कथनी में अंतर है, यह देश की जनता को इस लेटनिक मीडियम के माध्यम से में बताना चाहता हूं। अभी भी देखो, रेल बजेट में जो FDI की स्विकृती है, वो उनका विकास के लिए है, उसके संचालन में हम FDI का पैसा कहा जाएगा ऐसा नहीं। और बड़ी इंडस्ट्री में FDI का हमने विरोध जरूर किया था। आपको याद नहीं है कि भाजपा ने विरोध किया है, क्योंकि आप तो यहीं जानते है कि भाजपा का ही विरोध करो। किन्तु आए विकास में हम सहयोग अच्छी तरसे लेना चाहते हैं, परन्तु हम बिख जाने वाले नहीं है किसी के आगे। आप सहयोग याद आखा जब पाल्लामेंट नहीं चलने देश की एकोनोमी को अपने इस रिश्टरव किया। अब अगर नहीं चली तो हम दोसी नहीं है ना। आप अपकर नहीं चली तो हम दोसी नहीं है ना। जनता ने इसको छोड़ा ही नहीं आपके लिए जनता ने बिल्कुल छोड़ा नहीं है फिर भी आप बोल रहे हैं जी रुजान जी मैं आप से पूछना चाहूंगे आप से कहूंगे हम दोनों अगर बात कते हैं कि पॉस्ट ओफिस से ही सारा बूकिंग होगा ड्रें का क्या हमारे भारत की जो जनता है वो इतनी educated हो गई है या पात साल में इतनी educated हो जाएगी को यह सब कुछ ऑनलाइन कर पाएगी सबसे पहले यह पोस्ट ऑफिस से बुकिंग वाली तो अच्छी बात है क्योंकि यून ऐसे भी पोस्ट ऑफिस से एजली टिकेट बुक कर रहा है तो वह तो अच्छी बात है हम ने कि टेक्नलोजी लट से कि मॉबाल पर भी टीकेट चालो करें तो कोई नई बात ने थी बहुत पहले कर लेनी चाहिए थी अभी की इस आए इंपक्त वंडर की क्यों इतना लेट गया लेकिन जो मेरा कहना है कि जो अभी लेट से कि कुछ 40,000 कोर्ण उन्होंने सफाई के पीछे और डाले है जो पहले भी डाले गए थे लेकिन फिर भी सफाई में कुछ होता नहीं तो वो जो पैसे जब जो हमारी देशी भासम अपट तो चाहू हो जाते चाहू पैसे जाहू ह लिए वरनार 40-40 करोट डालेंगे तो भी कम होगा सफाय में तो यह सब जो implementation and execution of coins है वो important है हमें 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 अब बजेट में देखा जाए तो जाने पहले भी बोला कि यह कोई out of the box thinking नहीं है कोई creative budget नहीं है कि इसमें मैं कुछ सोच हो कि कुछ इदम नया हो सकते और जिससे there can be some inflection point हो सकती हो inflection point होना budget नहीं है but यह normal routine budget इसमें मैं ऐसा भी मैंने कुछ जी बिलकुर इस चर्चा पर हम बने रहेंगे पहले लेते हैं एक प्रिक